और अभी इसका मैं गार्ड इंस्टॉल करने वाला हूँ ये मेरे को 300 में मिला है ये बॉसनी का पेंट जो फ्लैट ब्लैक पेंट है तो बिल्कुल ये एरिया बिल्कुल मैटी ब्लैक फिनी सा चुका है तो चलिए जल्दी से आपको दिखाते हैं प्रेंड से जैसा कि आप देख सकते हो मैंने बाइक से एक्जास्ट को ओपिन कर लिये हैं और यहां पर देख सकते हो कितनी यहां पर गंदगी हो चुकी है और यहां पर मैं अभी सेंडिंग करने वाला हूं एक्जास्ट की जो कंडिशन है कितनी खराब हो चुकी है तो इसको बिल्कुल मैं न्यू की तरह इसको बनाने वाला हूं और इस जगह पर जो है देख रहे हो यहां पर रस्ट आ रही थी तो इसको मैं यह सब रिमूब करूंगा तो अभी पहले मैं यह सब ओपें करने वाला हूं यहां पर जितने भी गाड़ थे मैंने इसी ओपन कर लिया है और अभी मैं इसको सेंडिंग करने वाला हूँ यहां पर जो है मेरा सेंडिंग कंप्लीट हो चुका है और बहुत अच्छे तरीके से मैंने यहां पर पेंट निकाल दिया है यहां पर बहुत जादा रश्ट था और अभी इसको मैं ड्राइ करने के लिए छोड़ दूँगा कुछ दिर के लिए उसके बाद में इस पर स्प्र कि दिर बाद मिलते हैं गईस ताउसंद येर्स लेटर अच्छे तरीके से पेंट हो चुका है और इसकी जो फिनिसिंग आप देख रहे हो बिल्कुल ओरिजिनल टाइब कर लग रहा है तो अभी मैं इसको बाइक में स्चॉल करने वाला हूं तो बाइक इसको इसको इसटोल करने के बाद में आपको दिखाता हूंँ friends तो यह एक प्रोसीजर था अब भी अपने एकजस्ट को निऊ जैसा बना सकते हो तो finally मैंने इसमें इसमें इसंटोल कर दिया और अभी इसका मैं गाड इस चॉल करने वाला हूँ तो यहां पे देख सकते हो फ्रेंट्स मैंने गार्ड यहां पे लेकर आया हुआ है बट यह गार्ड मैं इंस्टॉल करने वाला नहीं हूँ क्योंकि मेरा एक्सिदेंट में था यह आप देख सकते हैं यहां पर scratch आ चुका है, यहां पर guard मैंने अल्वडी बाइक किया हुआ है, यह मेरे को 300 में मिला है, new guard का signing देख रहों कितना जवर्दस्त है, तो अभी मैं इसको install करने वाला हूँ अपने exhaust में, जो कि मैंने अभी just paint करके install किया है, बाइक में, exhaust guard के बाद यहां पर भी एक छोटा सा guard होता है, तो इसको भी मैं यहां पर install करने वाला हूँ, मेरा जो exhaust है, बिल्कुल complete हो चुका है, बिल्कुल new brand की लग रही है, और यहां पर देख सकते हो, कैसा look है यहां पर, और यहां पर देख सकते हो, मेरी bike में, यहां भी मेरे को थोड़ा सा paint apply करना है, यहां पर मैंने already sanding किया हुआ है, और इस जगह पर, यहां पर देख सकते हो, मैंने recently ब्लॉक पिस्टा new change करा था, तो यहां पर भी मेरे को apply करना है, बट अभी bike थोड़ी गंदी है यह जगह पर जिससा कि आप देख सकते हो, तो अभी इसको washing करवाते हैं, यहां पर paint apply करेंगे, तो यहां पर जो है यह बॉसनी का paint, जो flat black paint है, तो काफी अच्छा paint है, मैं भी आपको recommend करूँगा, बाइक करने के लिए तो आप बाइक कर सकते हो, तो काफी new जैसी आपको एक coating मिल जाएगी, तो अभी फ्रेंट चलते हैं, और बाइक को washing कराते हैं, फिर इसमें paint apply करेंगे इस जगह पे, finally friends, मेरा जो bike है, बिलकुल washing हो चुका है, और देख सकतो, neat and clean हो चुकी है मेरी bike, इस जगह मैं अभी paint apply करने वाला हूँ, यह सब area में, और इस जगह पे, तो चलिए paint apply करते हैं, और आपको मैं दिखाता हूँ, कर दो कर ऐसे जगह पे, बिलकुल बाुब। मेरे बाइक में पूरा पेंट हो चुका है जिसा कि आप देख सकते हो मेरा एक्जोस्ट बिल्कुल न्यू हो चुका है और जहां-जहां मेरे को पैचिंग करना था वहां पे मैंने पेंट कर दिया जिसा कि आप देख सकते हो बिल्कुल जो है यह एरिया बिल्कुल मैटी ब्लै फिलिस आ चुका है तो फाइनली आप लुक देख लो बाइक का तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो कैसा लगा मेरे को कमेंट में बताना और थोड़ा सा भी यूसफूल लगा हुआ गाईज तो फ्लीज लाइक से सब्सक्राइब कर दाना और चैनल पे न्यू हो गाईज तो सब्सक्राइब कर के जाना फ्लीज और चलिए मिलते हैं नेक्ट वीडियों में तिल देन टेक केर बाई-बाई और राइट सेफ गाई चलो बाई